नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने सैमसंग F50S डिवाइस पर अपना जो एप लोग का यहाँ पर प्रॉब्लिम उसको आप कैसे सॉल्फ कर सकते हैं अगर आपका जो एप लोग के काम नहीं कर रहा है अपके डिवाइस में तो आज के इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा जरूर देखेगा मैं आपको शोर करके दोस्तों बताऊंगा यहाँ पर कैसे आपको यह प्रॉब्लिम सोल्फ करना है तो दोस्तों आपको क्या सोलूशन करना हैं जयां पर आपको करने वाला हूं invites के सारा नतक बने रहे हैं सारे साथ अगर आपने चैनल को शब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते आज की इस वीडियों को शुरू करते हीं तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले तो करना क्या है आप दोस्तों कि सिंपली जाइए अपने मोबाइल के लिए प्लेय स्टोर में ठीक है आपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा उसमें दोस्तो एप लोग का future नहीं आते है ठीक है basically ज़्यादा तर mobile पे available आपको नहीं मिलेगा ठीक है तो अगर एप लोग यहाँ पे काम नहीं करते तो आप simply play store में जाए उसके बाद यहाँ पे आप टाइप करें samsung एप लोग तो एप लोग के अंदर पे जाए एप लोग पे जाने के बाद दोस्तो यहाँ पे आपको यह application install कर लेना है ठीक है जैसे दोस्तों आप इस application को install करोगे अब दोस्तों इस application के true आपने एप लोग कीजिए ठीक है और दोस्तों बिल्कुल perfectly आपका जो एप से वह यहाँ पे लोट हो जाएगा और दोस्तों fingerprint वेगरा यूज़ करना है आप कर सकते उसके बार एप लोग यहाँ पर लिखा हुआ है तो प्लस बटन पर क्लिक करें यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली जाए और कोई भी एप्स के जो बटन है उसको इनेवल कर दिजिए एंदेन दोस्तों प्लस आइकन पर दुबारा से क क्लिक करना है और ओके कर देना है ठीक है तो अभी यहाँ पर आपको दुबारा से करना होगा और यह एप लोग का जो सेटिंग इसको भी अलाव कर देना है जैसे लाओगा सेटिंग कॉंप्लीट और आपका जो एप है वह लोग हो जाएगा ठीक है मैंने दोस्तों माई है तो आई कि देखते हैं ऑक तो यहां पर अभी तक दुस्तों एप लोग जो report नहीं हुआ है ठीक है तो ओके तो यह सेटिंग यहाँ पर रहे गया था तो इसको ओके करना है ठीक है एक पर ओन टॉप तो इसको भी अलाओ कर देना है और ओके करना है अभी दोस्तों यहाँ पर देख सकते एलाओ एप लोग टू एक्सेस फोटोस मेडियास एंट फाइल न्यो डिवाइस ठीक है तो सबसे में सेटिंग तैसको एलाओ नहीं किया तो अभी हमकर करने के बाद बेक करके दुबारा से चेक करते और दोस्तों अभी आप लॉओ यहाँ पर काम कर गया है और problem दोस्तों हमारा जो है वो भी solve हो चुका है तो आपको सही application यहाँ पर select करना बहुत ही जरूरी है and then आपको problem बिल्कुर fix हो जाएगा ठीक है अगर आपके mobile पे by any chance मिल जाते है एप लोग का default feature अगर वो काम नहीं करते हैं आप सोफिर को update कर लीजिए उसके बार वह सेटिंग काम कर जाएगा ठीक है तो इस तरीके से fix होगा आपका problem उम्मिद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पुस्टने होगा thanks for watching